नमस्कार, स्वागत है आप सभी का सी न्यूज़ के खास कार्यक्रम सी हेल्थ में। मैं हूं आपके साथ अनीशा। दर्शकों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, हम अपने इस खास कार्यक्रम में हर बार तमाम नए विषयों पर चर्चा करते हैं और आपको तमाम जानकारियां देते हैं और हमारे साथ मौजूद होते हैं तमाम विशेषज्ञ। ऐसे ही आज भी हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर सुनील शर्मा, जो कि एक लेप्रोस्कोप जो कि एक Laparoscopic सर्जन हैं और डायरेक्टर हैं नवदीप हॉस्पिटल के। सबसे पहले मैं स्वागत करना चाहूँगी डॉक्टर का हमारे स्टूडियो में। डॉक्टर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
Thank you thank you so much.
दर्शकों, आज मैं बता दूं हमारा आज का विषय क्या है। आज का हमारा विषय है ब्रेस्ट पेन, जिस पर हम बात करने वाले हैं। तो आइए हम बात अपनी चर्चा को शुरू करते हैं और डॉक्टर से जानते हैं कि ये ब्रेस्ट पेन होता क्या है। तो डॉक्टर, मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी जो ये ब्रेस्ट पेन है वो क्या होता है?
देखिए, ब्रेस्ट पेन जो है, एक तो इसका इंसिडेंस बहुत ज़्यादा है। हमारे जितनी भी महिलाएं हैं वो अपने जीवन के दौर में कभी ना कभी उनको ब्रेस्ट पेन की समस्या आती है और 70 परसेंट ऑफ the आपने आप देखिए पॉपुलेशन की 70 प्रतिशत महिलाएं जो वो किसी न किसी समय इस ब्रेस्ट पेन से सफ़र करती है।
जी।
इसको ब्रेस्ट पेन को हम लोग जो है हमारी जो टेक्निकल टर्म है उस, उसको हम लोग मैस्टल्जिया कहते हैं।
ओके।
और इस ब्रेस्ट पेन में सबसे बड़ी खास बात है कि उनको घबराहट ज़्यादा होती है और इस घबराहट में उनके डिसीजंस थोड़े से होने लगते हैं गलत। अदरवाइज़ आप देखें तो इसमें 60 से 70 पेन जो है बहुत हार्मलेस होते हैं। सिर्फ अगर आप प्रॉपर डॉक्टर को कंसल्ट कर रहे हैं तो शायद आपको दवाइयाँ भी न खानी पड़े, आप बिना दवाई के भी ठीक की किए जा सकते हैं।
जी, तो डॉक्टर, जैसे कि ये ब्रेस्ट पेन आपने बताया क्या होता है, तो मैं इसको जानना चाहूँगी इसके लक्षण क्या होते हैं, जैसे कि हम आइडेंटिफाई आइडेंटिफाई कर पाएँ कि हमें ये परेशानी हो रही है।
जी। देखिए, ब्रेस्ट पेन जो है कि जनरली जो है वो छाती में आपको ना पेन होगा, कभी कभी माइल्ड होता है, कभी मॉडरेट होता है, कभी ये सीवियर होता है। पर ये इसको हम लोग जो अपनी डायग्नोसिस बनाने के लिए दो तीन तरीके के पेन को हम लोगों ने इसमें बांट रखा है। एक तो होता है साइक्लिकल पेन, एक होता है नॉन साइक्लिकल पेन और एक होता है नॉन नॉन ब्रेस्ट पेन। तो साइक्लिकल पेन जो होता है वो एक्चुअली क्या होता है कि महीने का जो चौदह पर पंद्रहवां दिन है उससे उससे ही शुरू होता है और जैसे ही मेंसेस आपको होते हैं या महीना जब खून जाता है ख़त्म हो जाता है तो ये ब्रेस्ट पेन अपने आप जो है ख़त्म हो जाता है।
ओके।
नॉन साइक्लिकल जो पेन्स होते हैं ये इनका इसका मेंसेस से कोई लिंक नहीं होता और ये जो किसी भी समय शुरू हो जाते हैं।
जी।
और नॉन साइक्लिकल पेन्स जो होते हैं इनमें कोई ना कोई कारण होता है, या या छाती में कोई गांठ हो सकती है, कोई सिस्ट हो सकती है, फाइब्रो एडेनोसिस हो सकती है, इसमें कोई कारण हो सकता है।
ओके।
तीसरा जो होता है नॉन ब्रेस्ट पेन कहते हैं, जिनको मतलब छाती वाले एरिया में दर्द है पर उसका छाती से कोई लिंक नहीं है। जैसे कि आपके कोई चोट लग गई, अब आपके जो छाती की दीवार है उसमें कोई चोट है, उसमें भी ऐसा पेन हो सकता है। अगर आपको बाईं तरफ होता है तो हार्ट का पेन भी कभी-कभी ब्रेस्ट पेन की तरह आता है। नर्व रूट्स के जो पेन होते हैं वो भी इस, इस तरीके से हम लोगों को सामने मिलते हैं। तो इनको डिफ्रेंशिएट जब हम लोग कर लेते हैं पेशेंट की हिस्ट्री से या उस तरह से, उसके बाद इनका ट्रीटमेंट करना हम लोग के लिए आसान होता है।
ओके। तो दर्श <clears throat> तो दर्शकों, जैसे कि डॉक्टर ने बताया कि किस तरह के लक्षण जो हैं हमारे शरीर में उत्पन्न होते हैं और जब भी आपको ऐसा फील हो कि इस तरह के लक्षण अगर आपको लगें कि आपके शरीर में हो रहे हैं तो आप ज़रूर डॉक्टर के पास जाकर परामर्श करें। तो डॉक्टर, अभी मैंने बात की लक्षण की, तो मैं बात करूंगी जो ये ब्रेस्ट पेन है आजकल देखने को बहुत मिल रहा है जैसे कि, तो इसका मेन कारण क्या है?
देखिए, मेन कारण जो है इसमें जो अगर आप विश्वास करें तो हमारे 60 से 70% जो पेन्स हैं उनका कोई हमारे विशेष कारण नहीं होता है।
ओके।
इनको कोई हमें विशेष काम करनी होता, बहुत सिर्फ हमें पेशेंट को इसमें जो काउंसलिंग करनी होती है, काउंसलिंग से थोड़ा सा उनको प्रॉपर अंडर गारमेंट्स की देनी होती है गाइडेंस, और ये सारे पेन इन्हीं से ठीक हो जाते हैं। कोई थर्टी परसेंट जो पेन्स होते हैं उनमें कुछ कारण होते हैं कि जैसे ईस्ट्रोजन जो शरीर का एक हार्मोन होता है उसकी अगर शरीर में बहुतायत होती है तो उससे भी उससे भी ये पेन होता है।
जी।
दूसरा जो आपका हार्मोन है प्रोजेस्ट्रॉन, अगर उसका लेवल आपके शरीर में कम होता है तब भी इस तरीके के आपको दर्द होते हैं।
जी, तो अभी आपने बताया कि किस रीज़न की वजह से ये होता है। मैं बात करूंगी एज ग्रुप की, जैसे कि अ, किस एज ग्रुप के लोग आपके पास ज़्यादा आते हैं ब्रेस्ट पेन को लेकर?
देखिए, जनरली जो ब्रेस्ट पेन हम लोगों को जो जो पेशेंट्स आते हैं जनरली एक तो हमारे पास ग्रुप आता है ट्वेंटी टू फोर्टी का, बीस से चालीस साल की उम्र का, एक आता है चालीस साल के बाद की उम्र का।
ओके।
तो उसमें जो बीस से चालीस वाला जो ग्रुप होता है इसको हम लोग साइक्लिकल पेन वाली उसमें कैटेगरी में ज़्यादा ये आते हैं। इसके लिए हम लोग एक छोटा सा टेस्ट करा के देखते हैं, मैमोग्राम एक टेस्ट होता है, और मैमोग्राम अगर ठीक आता है, उसमें कोई गांठ या कोई कैल्सिफिकेशन हमें नहीं मिलता, तो हम पेशेंट को सिर्फ उसमें रीअश्योर करते हैं।
जी। ओके।
रीअश्योर ये करते हैं कि आपको कहीं कोई चिंता की बात नहीं है, आपको कोई परेशानी नहीं है, सिर्फ आप अपना ध्यान इस दर्द से थोड़ा हटाएं और इस समय के साथ ठीक हो जाता है। और उनके साथ साथ ये ज़रूर कहा जाता है कि आपका जो अंदर का जो कपड़ा होना चाहिए वो प्रॉपरली फिटिंग फिटिंग कपड़ा वाला कपड़ा होना चाहिए कि अगर अंदर के कपड़े ढीले होते हैं तो ब्रेस्ट या छाती जब थोड़ी सी ढीली रहती है तो अंदर को जो उसको लिगामेंट सपोर्ट होता है, जो उसको रोकता है, उस पर खिंचाव पड़ता है, उससे दर्द होता है।
ओके। हम्म।
ये देखा गया है अस्सी परसेंट अगर स्पोर्ट्स वाले जो अंडर गारमेंट्स आते हैं उनको अगर पेशेंट पहनता है तो ये विश्वास मानिए अस्सी परसेंट पेशेंट हमारे मरीजों की समस्या खत्म हो जाती है।
जी, तो डॉक्टर अ, मैं बात करूंगी जैसे कि लोगों में लोग सोचते हैं ये ज़्यादातर केवल महिलाओं को होता है, तो ये केवल महिलाओं को होता है कि मेल और फीमेल दोनों में पाया जाता है?
नहीं, ये अनिशा जी आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये ऐसा नहीं कि फीमेल्स और मेल्स में कोई हम लोग डिमार्केट करते हैं, कभी-कभी ये समस्या हम लोग को मेल्स में भी आती है और मेल्स को अगर लगता है कभी उनकी छाती का थोड़ा सा डेवलपमेंट हो रहा है तो उनको भी अपनी छाती का ध्यान रखना चाहिए और अगर कोई दर्द है या कोई ऐसी कोई गांठ पता चलती है तो उनको भी कंसर्निंग सर्जन से ज़रूर मिलना चाहिए।
जी, तो डॉक्टर जैसे कि आ, हम सभी जानते हैं कि आजकल की लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा चेंज हो चुकी है, तो इसमें लाइफस्टाइल का कितना रोल है कि अ, जो लोग हैं जो फिटिंग के कपड़े ज़्यादातर पहनते हैं, तो इस वजह से क्या ये परेशानी ज़्यादा होती है?
देखिए, मैंने आपको फिर आपको रिपीट करना चाहूँगा, सिक्सटी परसेंट जो प्रॉब्लम्स आ रही है वो प्रॉपर अपने कपड़े ना पहनने से ही आ रही है।
जी। जी।
आप या फैशन कहिए या कोई समस्याएं कहिए, अगर आपका अंदर का गारमेंट प्रॉपरली फिटेड गारमेंट है और उसको टाइट है और आपकी ब्रेस्ट या छाती में ढीला नहीं है, अगर वो नहीं झूलती है तो आपके साठ परसेंट पेन हमारे ख़त्म हो जाते हैं।
जी।
क्योंकि जो कूपर्स लिगामेंट होता है जो उसको सपोर्ट करता है उस पर कोई खिंचाव नहीं होता। नंबर टू, ये भी कहा गया है कि हमको थोड़ी सी चिकनाई रहित या फैट वाली डाइट हमको इसमें कम कम लेनी चाहिए। साइंटिफिक प्रूफ इसका नहीं है, पर यह देखा गया है जो पेशेंट्स चिकनाई या घी तेल मक्खन ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं उनमें इस तरीके के दर्द हमारे थोड़े से ज़्यादा होते हैं।
जी। जी, तो लाइफस्टाइल का थोड़ा बहुत इसमें फ़र्क पड़ा है।
जी नहीं, लाइफ स्टाइल का तो रोल इसमें बहुत ज़्यादा है, ये तो हम लोग कह ही नहीं सकते।
जी।
आप प्रॉपरली फिटेड अपने कपड़े पहनिए और तेल चिकनाई घी मक्खन का इस्तेमाल कम करिए और थोड़ा सा कॉफ़ी चाय का इस्तेमाल कम करिए। ये ये देखा गया है कि कैफीन से भी जो होता है थोड़ा दर्द बढ़ता है।
जी, तो दर्शकों जैसे कि डॉक्टर ने बताया हम किस अ, क्या यूज़ कर सकते हैं जिससे कि ये बीमारी है जो हमें कम हो। और डॉक्टर जी मैं जानना चाहूँगी जैसे कि अ, गर्भावस्था अ, जब होती हैं महिलाएं तो उस समय क्या ये परेशानी उनको अ, बढ़ जाती है या होती है उस समय?
हाँ देखिए, उस समय एक्चुअली जब गर्भावस्था होती है तो उसमें शरीर में हार्मोन्स का पर परिवर्तन आता है, कभी ईस्ट्रोजन बढ़ता है, कभी प्रोजेस्टेरोन बढ़ता है, तो उस समय इस तरीके के पेन्स महिलाओं को छाती में होते हैं।
जी।
उस समय अगर कोई दर्द हो रहा है तो अपने डॉक्टर को जिसको आप दिखा रहे हैं कंसल्ट कर लीजिए। अगर उनको लगता है कोई जांच करानी है वो जांच करा के देख लेंगे, और अगर छाती बिल्कुल ठीक आती है, कहीं कोई दिक्कत की बात नहीं, तो फिर उसमें आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है। जो सावधानियाँ डॉक्टर बताएंगे उससे चल जाता है। और बहुत ज़्यादा आपको दर्द होता है तो अब हम लोग इसमें टैबलेट वगैरह देना हमेशा अवॉइड करते हैं। अब लोकल जेल्स आ गए जिनको सिर्फ आप जेल को लगाइए, छाती पर दर्द में आराम मिल जाता है, या उसके जेल से आगे आप कुछ स्प्रेस आ गए, स्प्रे जो है ऑल फ्री होता है, अब दो उसको पफ डालिए, जस्ट स्प्रेड the medicine, मालिश नहीं करनी होती, उन सब चीज़ों से आराम मिल जाता है।
जी। जी। जी।
अब इसमें गोलियां और दवाइयाँ भी खिलानी नहीं पड़ती।
जी, तो दर्शकों मैं कहना चाहूँगी जो गर्भावस्था महिलाएं हो, महिलाएं होती हैं अगर उन्हें ऐसी परेशानी हो तो उसे वो अवॉइड ना करें, वो डॉक्टर से जाकर ज़रूर परामर्श करें। तो डॉक्टर मैं जानना चाहूँगी अब जो डिलीवरी के दौरान, डिलीवरी के जब हो जाती है उसके बाद जो महिलाएं आजकल ज़्यादातर महिलाएं ऐसी होती हैं जो उन्हें अपने फिगर का मेंटेन करना होता है तो वो फीड नहीं करवाती हैं बच्चों को, तो इस वजह से क्या ये परेशानी कितनी इफेक्टिव करती है?
देखिए, पहली बात तो यह है कि महिलाओं को ये भ्रांति है कि फीड कराने से उनकी बॉडी की शेप पर कोई फ़र्क आता है, ये उनकी भ्रांति है।
जी।
बॉडी की शेप पर जो फ़र्क आता है वो उनके गलत खान पीन से आता है या उनके व्यायाम न करने से आता है। इसलिए एक बच्चे को ब्रेस्ट फीड का उसका अधिकार है, हर माँ को ब्रेस्ट फीड जरूर कराना चाहिए।
जी बिल्कुल।
इससे कभी उनके फिगर पे या किसी चीज़ पे कोई इफेक्ट नहीं आता।
जी।
तो डॉक्टर ने जैसे बताया है कि फ़ीड कराने से ऐसे जो भ्रांति होती है लोगों में कि हमारे फिगर में कुछ परेशानी होगी, ऐसा कुछ नहीं होता है, फिगर मेंटेन रहता है जो, तो प्लीज़ अपने जो बच्चे हैं उनको फ़ीड ज़रूर कराएँ। और डॉक्टर मैं बात करूँगी जब ये परेशानी लोगों में हो जाती है ब्रेस्ट पेन की, तो उसके टेस्ट क्या-क्या होते हैं?
देखिए, सबसे पहले मैं आपको दूँ, जैसे पेशेंट हम लोग के पास आता है तो हम लोग उसकी प्रॉपर हिस्ट्री लिया करते हैं कि whether this pain is cyclical, non cyclical और नॉन ब्रेस्ट पेन।
hmm. ओके।
उसके बाद हम लोग एक पेशेंट को हमेशा एक, एक पेन कार्ड देते हैं और पेन कार्ड में ये कहते हैं कि ये इसमें तारीख पड़ी हुई है एक से लेकर तीस तक, जितना आपको पेन हो रहा है उस पेन को आप उसमें मार्क कर दीजिए। बिल्कुल नहीं है तो खाली बिंदु लगा दीजिए, कम दर्द है तो उस कॉलम को आधा ब्लॉक कर दीजिए, बहुत ज़्यादा दर्द है तो पूरा पूरा उसको ब्लॉक कर दीजिए। और जब महीने भर का हम लोग जब पेन चार्ट देते हैं तो उस समय ये हम लोग को डायग्नोसिस ये बना लेते हैं कि ये पेन साइक्लिकल है, नॉन साइक्लिकल है या नॉन ब्रेस्ट पेन है। और एक पॉइंट पर उसे कहते हैं जिस दिन में आपको महीना शुरू होता है वो तारीख इसमें डाल दीजिए।
ओके।
तो ये जब पेशेंट हमारे पास कार्ड लेके आता है तो हमें डायग्नोसिस में आसानी मिलती है। साइक्लिकल पेन्स में हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होते, अगर पर अगर महिला को चिंता बहुत ज़्यादा है, हमारे यहाँ भ्रांति ये होती है कि जब महिला होती है, ग्रामीण परिवेश हमारे यहाँ ज़्यादा है, तो वो डॉक्टरों से बात कम करती है, अपने माँ, अपनी नानी, चाची, काकी, पड़ोसन से ज़्यादा बात करती हैं और उनको कैंसर के अलावा कोई दूसरी बीमारी का ज्ञान नहीं होता।
जी। जी।
तो जब हमारे पास मरीज आता है तो इतना डरा हुआ होता है कि कैंसर, कैंसर, कैंसर। उनको अगर हम लोग समझाना भी चाहते हैं कि कैंसर की कोई बात नहीं है, कोई चिंता नहीं है, फिर भी वो कहते हैं कि कोई जांच करा दीजिए।
जी, बिल्कुल।
तो उस समय हम लोग ज़रूर देखते हैं, अगर कोई गांठ अगर हमें नहीं मिलती तो हम पेशेंट का मैमोग्राफी कराते हैं।
ओके।
मैमोग्राफी एक ऐसा टेस्ट है उनका, छोटी गांठ है, कैल्सिफिकेशन उससे पता चल जाते हैं। और अगर मैमोग्राफी हमारी नॉर्मल आती है तो हम पेशेंट को जो उसका ट्रीटमेंट देते हैं सबसे बड़े उसको रीएश्योरेंस देते हैं कि आप बिल्कुल चिंता न करें, आपको कोई कैंसर की बात नहीं है, ये पेन नॉर्मल प्रोसेस है, समय के साथ ठीक हो जाएगा।
ओके। जी।
और उसके बाद भी अगर वो पेशेंट रीअश्योर नहीं हो पाती है, कहती बार बार कहती मुझे दर्द है दर्द है, तो अब हम लोग इसमें दवा गोली नहीं देते हैं।
ओके।
लोकल एप्लीकेशंस की दवा आ गई है, बहुत सारे अच्छे जेल्स आ गए हैं। जेल्स में महिलाओं को थोड़ी दिक्कत होती है, वो ऑयली बेस होते हैं, तो उसकी जगह अब स्प्रे आ गए।
ओके।
आप स्प्रे करिए, पानी की तरह होता है, स्प्रेड कर जाता है और इससे काफ़ी कुछ ठीक हो जाता है। और ये भी देखा गया है कोई हार्मोनल एपिसोड अगर हो जाता है, जैसे आपको डिलीवरी हो गई कुछ है, तो इस तरीके के पेन्स ख़त्म भी हो जाते हैं।
जी। जी, तो अभी मैंने बात की टेस्ट की, तो डॉक्टर टेस्ट के बाद आता है ट्रीटमेंट, तो इसके ट्रीटमेंट क्या-क्या होते हैं, आप किस तरीके से ट्रीटमेंट करते हैं?
थोड़ा सा टेस्ट को मैं थोड़ा सा और मैं आगे बढ़ा दूँ। अगर कोई अगर कोई साइक्लिकल पेन भी हमारे पास आता है तो उसमें हम लोग हमेशा एक अल्ट्रासाउंड करा के देखना चाहते हैं।
जी, बिल्कुल। जी। ओके।
अल्ट्रासाउंड से हमें कोई गांठ है, सिस्ट है, ये हमें से पता चल जाती है।
हम्म।
अगर कोई उसमें गांठ है तो फिर इसमें हम लोग उस गांठ का टेस्ट कराना चाहते हैं। बड़ा सिंपल सा टेस्ट होता है, एफ एन ए सी होती है, इमेज इमेज का गाइडेड करता है, अल्ट्रासाउंड पर देखते हैं, उस उस गांठ में से सुई डाल के पानी निकाल लेते हैं और उसको स्टडी करा लेते हैं।
ओके।
कैंसर जनरली नहीं होता है, एक्सक्लूड हो जाता है। उसके बाद भी पेशेंट को हम लोग रीअश्योर कर देते हैं और उसके बाद भी अगर वो दर्द ज़्यादा परेशान करता है, गांठों से ज़्यादा परेशानी है, तो ऐसा किया जा सकता है कि उस गांठ को हम लोग ऑपरेट करके निकाल देते हैं।
जी।
एक तीसरा ट्रीटमेंट ये भी होता है इसमें कि सेगमेंटल पेन्स होते हैं, आपको पूरे ब्रेस्ट पे पेन नहीं हो रहा, एक ट्रिगर पॉइंट है, ट्रिगर पॉइंट है, जैसे यहाँ मुझे सबसे ज़्यादा दर्द होता है, तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, कभी-कभी तो सुन्न करने की सुई लगा देते हैं, लोकल एनेस्थीसिया देते हैं, उससे भी कभी-कभी हमारे पेशेंट्स ठीक हो जाते हैं।
जी। जी। हम्म। ओके। जी।
और उससे भी अगर ठीक नहीं होते तो लोकली उस ट्रिगर पॉइंट को हम लोग छोटे से ऑपरेशन से हटा देते हैं और हमारे मरीज जनरली इससे ठीक हो जाते हैं।
जी, तो इस तरह के जो टेस्ट होते हैं वो आप करते हैं और उसके बाद मैं पूछना चाहूँगी कि इसके ट्रीटमेंट क्या होते हैं जिससे कि मरीज़ को इससे राहत मिल सके?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो है कि 70% पे पेशेंट्स को जो है साइक्लिकल पेन वगैरह होते हैं, इसमें हमें बहुत ज़्यादा नहीं कुछ करना होता। पेशेंट को सबसे पहले बात है उसकी काउंसलिंग करनी होती है।
ओके।
ये मेरी डेथ आप अपने चिकित्सक भी मित्रों से भी बात करना चाहूँगा, भीड़ बहुत होती है ओपीडीज़ में।
हम्म।
अगर कोई पेशेंट ब्रेस्ट पेन का हो तो उसकी काउंसलिंग एटलीस्ट पाँच मिनट जरूर करनी चाहिए, उसको रीअश्योर करना चाहिए, उसकी आधी प्रॉब्लम उससे ख़त्म हो जाती है।
जी।
उसके नंबर टू, उसके गारमेंट्स को उसको गाइडेंस देनी चाहिए।
जी, बिल्कुल।
अंडर गारमेंट्स जो होते हैं या अंदर के जो जो भी कपड़े पहनती है महिला, वो बहुत टाइट होने चाहिए।
जी।
जनरली महिला इतना ध्यान नहीं रख पाती, वो कपड़े ढीले होते हैं। ब्रेस्ट जब थोड़ी सी सेक डाउन करती है, मतलब सपोर्ट में नहीं रहती, जो उसका लिगामेंट है उसके सपोर्ट पे स्ट्रेच आता है, जिससे उनको दर्द होता है।
जी, जी। जी। ओके।
और इससे भी अगर कंट्रोल नहीं होता तो फिर वो ये गोलियाँ नहीं देते। हमेशा ये चाहते हैं कि लोकल स्पेस से हमारा काम हो जाए। इसके बाद अगर हमारा पेशेंट नॉन साइक्लिकल पेन्स में आता है, कुछ गांठ है और ये सब चीज़ें हमारी फेल हो जाती है, तब हम लोग थोड़ा सा हार्मोनल ट्रीटमेंट भी दे देने का कोशिश करते हैं।
हम्म। ओके।
जैसे हम लोग टैमोक्सीफेन की एक टैबलेट देते हैं, टेन मिलीग्राम की है, वो तीन तीन महीने तक देते हैं। काफ़ी पेशेंट्स को उससे राहत मिल जाती है। एक हमारे लखनऊ की सी डी आर आई ने भी एक नई दवा करी है ईजाद, सेंट को क्रोमेन है, इसको भी हम लोग लो डो डोज में यूज़ कर लेते हैं।
हम्म।
और ये दवाएं भी अगर अफेक्टिव नहीं होती है तब एक स्ट्रॉन्ग मेडिसिन में जाते हैं डेनाजोल, जिसको हम लोग अवॉइड करते हैं क्योंकि डेनाजोल के कुछ साइड इफेक्ट्स होते हैं जो उसमें मेल वाले फीचर्स पेशेंट में आने का डर रहता है।
जी। जी, तो इस तरह के ट्रीटमेंट जो है वो आप करते हैं, राइट?
जी।
तो जो ट्रीटमेंट आप जो करते हैं वो मैं इसका पूछना चाहूँगी टाइम पीरियड कितना होता है, कितने समय तक ये चलता है?
देखिए, हम लोग पेशेंट को रीएश्योरेंस वाला जो ट्रीटमेंट है वो तो हम लोग उसको कम से कम तीन से चार पाँच छः महीने तक देते हैं।
ओके।
और जनरली देखा गया पेशेंट इससे ठीक हो जाते हैं। जो पेशेंट्स हमारे रिफ्रैक्टरी पेशेंट्स इनको कहते हैं, जो उस बात से ठीक नहीं हो पा रहे उससे भी पर, पर, परेशान है, तो फिर हम लोग इनको इन्वेस्टिगेट कर लेते हैं, नॉन साइक्लिकल, साइक्लिकल पेन और नॉन ब्रेस्ट पेन। उसके हिसाब से अगर लगता है कि हमें एट लास्ट जो हमारा लास्ट रिजॉर्ट है, तब हम लो डोज हार्मोन्स को इसमें यूज़ करते हैं। जैसे हमने बताया टैमोक्सीफेन है, सेंटक्रोमेन है, डेनाजोल है।
जी।
और इसके बाद भी अगर पेशेंट ठीक नहीं होता है तो फिर उनको हमेशा काउंसलिंग ही करके रखते हैं और ये कहते हैं आप रेगुलर चेकअप को कराते रहिए, अगर कोई ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ेगी तो फिर हम सर्जरी की सोचेंगे, पर surgery is a last resort जो हमेशा हम लोग अवॉइड करते हैं।
जी, तो दर्शकों जैसे कि डॉक्टर ने बताया कि किस तरह के लक्षण हमारे शरीर में पाए जाते हैं जब हमारा ब्रेस्ट पेन होता है, किस तरह के हम टेस्ट करा सकते हैं और किस तरह के ट्रीटमेंट होते हैं। तो अभी फिलहाल वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का, हम ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे। ब्रेक के बाद आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम सी हेल्थ में। दर्शकों मैं बता दूं आज हमारे साथ मौजूद हैं Dr. Sunil Sharma और आज हम बात कर रहे हैं ब्रेस्ट पेन के ऊपर। तो हम ब्रेक पे जाने से पहले हमने बात की थी ट्रीटमेंट की, कितने समय तक चलता है। मैं बात करूंगी मेडिसिन की। डॉक्टर इसमें मेडिसिन किस तरह की दी जाती हैं और वो कब तक चलती हैं?
देखिए, इसमें जो दवाइयाँ जो है जनरली हम लोग जो देते हैं, एट लास्ट जो होता है रिजॉर्ट, जब सारे हमारे सिस्टम फेल होते हैं तो हम लोग लो डोज हार्मोन्स पे आते हैं।
हम्म। हम्म।
पहले बहुत हल्का हार्मोन देते हैं, टैमोक्सीफेन और प्रोजेस्टेरोन को थो, थोड़ा सा देखते हैं, उसके बाद हम लोग डेनासोल पे जाते हैं, क्योंकि हर हार्मोन्स के अपने अपने साइड इफेक्ट होते हैं, इनको अवॉइड करते हैं। मैक्सिमम जो हम लोग देते हैं थ्री टू सिक्स मंथ्स इनको हम लोग दवाई देते हैं।
जी, तो डॉक्टर जैसे कि आपके पास पेशेंट आते हैं ब्रेस्ट पेन को लेकर, तो मैंने हम लोगों ने देखा है कि बेनाई जो ब्रेस्ट है उसकी भी परेशानी काफ़ी देखने को मिलती है, तो वो क्या होती है?
देखिए, ये ब्रेस्ट और पेन और बेनाइन ब्रेस्ट डिसीज दोनों चीज़ें बहुत इंटरलिंक्ड है। आपकी छाती में दो तरीके की गांठें हो सकती हैं, एक खतरनाक एक गैर खतरनाक, और गैर खतरनाक गांठें ही ज़्यादा होती हैं और ब्रेस्ट पेन का एक कारण भी होती है, इसको हम लोग बेनाइन ब्रेस्ट डिजीज़ कहते हैं।
जी। जी, तो डॉक्टर ये आजकल देखा जा रहा है कि कम एज के बच्चों में भी ये परेशानी जो है बहुत देखने को मिल रही है, तो इसका कारण क्या है?
देखिए, कारण तो इसमें यह है कि जो एक्चुअली क्या है, थोड़ी सी अवेयरनेस बढ़ रही है, इसलिए थोड़ा सा बढ़ रहा है, और लाइफ स्टाइल का भी थोड़ा सा आता है, थोड़ा सा आपके भोजन का भी इससे आता है इफेक्ट, पर अवेयरनेस थोड़ी बढ़ रही है तो पेशेंट्स अपने टाइमली डॉक्टर्स को कंसल्ट कर रहे हैं, इसलिए हम लोग इन सब चीज़ों को ज़्यादा जल्दी पता कर पा रहे हैं।
जी। जी, तो डॉक्टर जैसे कि ज़्यादा देखा जाता है जो महिलाएं होती हैं जब उनको ब्रेस्ट पेन की परेशानी होती है तो वो ज़्यादातर जो है हेजिटेशन करती हैं, वो डॉक्टर के पास जाने से हिचकिचाती हैं, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हेजिटेशन और संकोच तो कभी करना नहीं चाहिए, क्योंकि संकोच कोई इस बात का नहीं, आपने कोई गलती करी नहीं, भगवान ने आपका शरीर बनाया है, ईश्वर सारे अंग अच्छे बनाता है और हर अंग अपना काम कर रहा है, तो कोई अंग ना खराब होता है ना अच्छा होता है।
जी।
आपको कोई अगर प्रॉब्लम है छाती से संबंधित, तो छाती से संबंधित जो भी सर्जन है उनसे आपको मिलना चाहिए और इसको अवॉइड ही नहीं करना चाहिए।
हम्म। जी, तो डॉक्टर मैं पूछना चाहूँगी, अगर जब ब्रेस्ट पेन होता है, अगर इसमें क्रिटिकल कंडीशन लोगों की ज़्यादातर हो जाती है, तो इस उस टाइम पर आप किस तरीके से ट्रीटमेंट देते हैं?
देखिए, क्रिटिकल कंडीशन ये होता है कि किसी को बहुत सीवियर ब्रेस्ट पेन है और उसको चार छः महीने हो चुके हैं, सात महीने हो गए, नहीं आना पा रहा, तो उसको हम लोग ट्रिपल हमारी जो थ्योरी है उसको हम लोग फॉलो करते हैं। पहले उसको डिटेल हिस्ट्री लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग मैमोग्राम कराते हैं, मैमोग्राम या अल्ट्रासाउंड कराते हैं। देखिए, मैमोग्राम हम लोग तब कराते हैं जबकि हमने ब्रेस्ट को एग्जामिन किया और हमें कोई गांठ या सिस्ट हमें नहीं मिल रही, तब हम लोग मैमोग्राम कराते हैं।
जी।
या अगर हमने जब ब्रेस्ट को एग्जामिन किया, हमें कोई छोटी सी गांठ फील हो रही है या सिस्ट फील हो रही है, तब हम लोग अल्ट्रासाउंड को जाते हैं। मैमोग्राम हमें बहुत छोटी छोटी गांठों का आइडिया देता है और अल्ट्रासाउंड हमें नेचर ऑफ गांठ बताता है कि वो सिस्ट है, सॉलिड गांठ है, ये है। उसके बाद अगर कोई गांठ नहीं आती है और मैमोग्राम हमारा नॉर्मल है तो हम उसको रीअश्योरेंस वाले ट्रीटमेंट पर रखते हैं।
जी।
अगर हमारी कोई गांठें आती हैं तो उस गांठों का हम लोग टेस्ट करते हैं। उसमें जो है कि जो ट्रिपल हमारा पॉइंट्स आते हैं, एक तो हम एफ एन करते हैं, या गांठ से कोई पानी निकल रहा है या निपल से कोई ब्लड डिस्चार्ज है, उसके हम लोग साइटोलॉजी कराते हैं।
जी। ओके।
अगर वो बेनाइन ब्रेस्ट में आती है तो डिफरेंट ट्रीटमेंट होता है। उस गांठ को अगर ज़्यादा परेशानी है तो उसको ऑपरेट करके निकाल देते हैं, और अगर वो मैलिग्नेंट वाले फीचर्स में जाती है तो फिर उसको हम लोग कैंसर की तरह ट्रीट करते हैं।
जी। तो डॉक्टर अगर ज़्यादातर देखा जाता है, अगर समय रहते अगर ब्रेस्ट पेन की परेशानी जो है नहीं दिखाई, तो उसमें क्या ब्रेस्ट कैंसर का भी संभावना हो सकती है?
देखिए, जनरली तो ऐसा होता है कि जो सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी फाइव परसेंट जो ब्रेस्ट पेन्स होते हैं उसमें कैंसर नहीं होता।
ओके।
पर, पर हम लोग का उद्देश्य ये है कि अगर आप पेशेंट को जागृति है, अगर हम एक हज़ार पेशेंट्स में हम पाँच पेशेंट भी बचा सकते हैं उनको कैंसर होने से, तो हमारी मेडिकल साइंस सफल हो जाती है।
जी।
और मैं ये भी दर्शकों से कहना चाहूँगा, अगर अर्लियर स्टेज में कैंसर की डायग्नोसिस हो गई ब्रेस्ट कैंसर की, तो ब्रेस्ट कैंसर ठीक हो जाता है, इसमें कोई खतरे की बात नहीं है। इसलिए जागृति होनी चाहिए और छोटी समस्या पर ही अपने सर्जन से आपको कंसल्ट करना चाहिए।
जी। तो डॉक्टर मैं जानना चाहूँगी कि इसमें आप डाइट प्लान किस तरीका का लोगों को रिकमेंड करते हैं कि किस तरीके से अपना डाइट प्लान रखना चाहिए?
देखिए, जनरली डाइट प्लान में हम लोग यही कहते हैं कि थोड़ी सी फैटी डाइट आपको अवॉइड करनी चाहिए।
जी।
और नंबर टू, कैफीन वाले जो होते हैं प्रोडक्ट्स, टी और कॉफ़ी वगैरह, ये आपको कम कम लेने चाहिए। ये एक्चुअली क्या है, आपके ब्रेस्ट पैरेन्काइमा को स्टिमुलेट करते हैं, तो अगर कोई भी अननेसेसरी कोई स्टिमुलेटिंग फैक्टर है वो हम लोग को अवॉइड करना चाहिए और थोड़ा सा व्यायाम हमेशा अपने जीवन में आपको करना चाहिए।
हम्म। जी। तो जैसे कि आपने बात की एक्सरसाइज की, तो इसमें जब वो ब्रेस्ट पेन की समस्या हो जाती है तो आप उस समय किस तरह की एक्सरसाइज लोगों को बताते हैं?
नहीं, जि, जिस समय ब्रेस्ट पेन होता है उस समय तो हम लोग बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं कराते। पहले ब्रेस्ट पेन को कंट्रोल करते हैं, फिर उसके बाद उनको कहते हैं कि थोड़ा सा आप एक नॉर्मल एक्टिविटी आदमी को जरूर करनी चाहिए।
जी। जी। तो मैं बात करूँगी दस साल की, अगर अब तक हम देखें दस साल में तो अब ये जो समस्या है कितनी बड़ी है, बड़ी है या फिर कम हुई है?
देखिए, समस्या का इंसिडेंस तो ये है कि इस समस्या थोड़ी सी बढ़ी है और बढ़ने के दो कारण हैं।
ओके। जी।
एक तो पेशेंट्स में जागृति आ रही है तो वो डॉक्टर्स को कंसल्ट कर रहे हैं।
जी।
नंबर दूसरा कारण ये है कि लाइफस्टाइल बदल गए, समय नहीं है, लंच और डिनर के समय नहीं है, जो फास्ट फूड मिला वो खा रहे हैं, तो उसमें जो उनकी फैटी डाइट हो रही है वो इन समस्याओं को हमारे बढ़ा रही है।
जी, बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी, अगर मैं बात करूँ भ्रांतियों की तो लोगों में काफ़ी भ्रांतियाँ होती हैं कि ये केवल महिलाओं में होता है, पुरुषों में नहीं हो सकता है, तो और इस तरह की जो भ्रांतियाँ हैं लोगों में काफ़ी रहती हैं, तो इस पर आप क्या बोलना चाहेंगे?
देखिए, इसमें बेसिक बात है कि हम पुरुष ये सोचें कि हम इस समस्या से पूर्ण, we are free, it is not. ये ज़रूर है कि महिलाओं में ज़्यादा होती है, पर ये समस्या पुरुषों में भी हो सकती है।
जी।
और पुरुष अगर इस समस्या को कभी किसी के हैवी ब्रेस्ट है, कुछ है, ऐसी प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, तो उनको भी अपने वही कार्य करने चाहिए जो एक महिला के लिए होते हैं, उन्हें भी टेस्ट कराने में कहीं कोई समस्या नहीं आनी चाहिए। और दूसरी बात, जितनी भी हमारी महिला पेशेंट्स हैं, एक नॉर्म होना चाहिए, हमारी गवर्नमेंट को भी एक नॉर्म बनाना चाहिए कि 20 से 40 के बीच में हर महिला को 2 साल में एक बार अपना मैमोग्राम कराना पड़ेगा या होना चाहिए।
जी। जी। जी।
और 40 से जब महिला की उम्र ज़्यादा हो जाए तो उसको अपना मैमोग्राम अपना ईयरली कराना चाहिए। इसमें किसी डॉक्टर की सलाह की ज़रूरत नहीं है, किसी से मिलने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट जो भी अच्छे डायग्नोस्टिक सेंटर्स हैं वहाँ जाना चाहिए, अपना मैमोग्राम कराना चाहिए। उस मैमोग्राम कराने के बाद जो आपके कंसर्निंग सर्जन्स हैं उनको इनसे आपको एक बार सलाह जो है ज़रूर करनी चाहिए।
जी, तो मैं डॉक्टर बात करना चाहूँगी अवेयरनेस की, वो कितनी बड़ी है, लोग जागरूक हुए हैं या नहीं हुए हैं और लोगों को किस तरीके से जागरूक किया जा सकता है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, जागरूक तो जागरूकता तो बढ़ रही है क्योंकि नंबर ऑफ पेशेंट बढ़ा है।
जी।
हम लोग अपनी ओपीडी में फील करते हैं, पहले हमारी बच्चियाँ थी या यंग फीमेल्स थी वो हेजिटेट करती थी, अब उनका थोड़ा सा संकोच कम हो रहा है और उनके घर वाले अगर उनसे कुछ कहते हैं या तो वो उनकी बातें ना मानते हुए डॉक्टर्स को कंसल्ट कर रही हैं, सर्जन्स को कंसल्ट कर रही हैं और उनके बाद वो अपना करती है डिसीजन कि what it is और उनको क्या करना चाहिए।
हम्म। जी, बिल्कुल। जी, तो जैसे कि आपने कहा कि जागरूकता बढ़ रही है, लेकिन ज़्यादातर देखा जाता है जो हाउसवाइफ होते हैं वो संकोच करती हैं थोड़ा बताने के लिए, लेकिन अगर कंपेयर करें वहीं वर्किंग वुमेन की तो वो इतना संकोच नहीं करती हैं, वो कंसल्ट कर लेती हैं फैमिली में भी और डॉक्टर से भी। तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, इसमें एक्चुअली डिफरेंस हाउस वाइफ और वर्किंग वाइफ का नहीं है। एक्चुअली ये जो फ़र्क आ जाता है शिक्षा के लेवल पे फ़र्क आ रहा है या या उनकी सोच पे आ रहा है।
जी, बिल्कुल। हम्म।
मैं ये नहीं कह रहा कि हाउस वाइफ की शिक्षा का लेवल कम होता है, किंतु थोड़ा सा उनकी सोच वो घर वाले उस एटमॉस्फेयर में पड़ी रहती है।
एग्जैक्टली।
और हिंदुस्तान की महिला जो है इसमें कहने में कोई गुरेज नहीं है, पूरा जीवन अपने घर के लिए दान कर देती है, अपना समय उनके पास नहीं होता।
जी, बिल्कुल।
ऐसा नहीं करना चाहिए, थोड़ा सा समय उन्हें अपने लिए निकालना चाहिए।
जी, तो मैं डॉक्टर बात करना चाहूँगी सावधानियों की, तो इसमें क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए जिससे कि हम बच सकते हैं, हमें ब्रेस्ट पेन से ना हो उसके लिए?
देखिए, ब्रेस्ट पेन एक ऐसी चीज़ है जिसको अगर हम लोग ये कहें कि हम कोई ऐसा काम करें इससे हम बच सकते हैं, तो ऐसी तो कोई थ्योरी नहीं है कि कुछ बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिनसे इसको हम इसकी क्वांटिटी या सीवियरिटी को कम कर सकते हैं।
जी।
नंबर टू, आप अपनी डाइट का ध्यान रखिए, लो फैट डाइट लीजिए और कैफीन के प्रोडक्ट्स उनमें थोड़े से कम होने चाहिए।
जी, बिल्कुल।
नंबर थ्री, आपको इन सब बातों से अगर बचना चाहती है तो हम लोग हमेशा ये प्रमोट करके चलते हैं, सेल्फ एग्जामिनेशन ऑफ ब्रेस्ट हर महिला को करना चाहिए। ये हमारी एक, हम डॉक्टर्स की, सर्जन्स की एक मुहिम है। हम हर अपने पेशेंट्स को बताते हैं, अवेयरनेस कैंप करते हैं और आपका जो मीडिया चैनल है ये हमारी इन शिक्षाओं को बढ़ाने में बहुत सहायता दे देता है। हर महिला को सेल्फ एग्जामिनेशन ऑफ ब्रेस्ट करना चाहिए, बच्चियों को भी करना चाहिए। ये सोलह साल से शुरू होता है। जब आपका महीना हो रहा है, महीने के छठे सातवें दिन आपको आप मिरर के आगे खड़ा होना चाहिए और अपनी ब्रेस्ट की पोजीशंस को देखनी चाहिए। अगर नॉर्मल पोजीशन पे है या तो कोई दिक्कत नहीं है, नॉर्मल या थोड़ा थोड़ा लग रहा है कि लेवल में फ़र्क है तो डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए।
जी।
दूसरे, आप उसके बाद पाँच मिनट का काम है, इससे ज़्यादा समय नहीं लगता, आप बिस्तर पर लेट जाएं और जिस साइड की ब्रेस्ट आपको एग्जामिन करनी है उसका छोटा सा एक तकिया लगा लीजिए और अपने flat of the hand, flat of the hand मतलब ये जो आपका हाथ है, आप ऐसे इसको फील मत करिए, इससे फील करिए।
जी।
जब भी आप इसको फील करेंगे, चार बार आप हर ब्रेस्ट पर चार क्वाड्रेंट है, चार जगह आपको फील करना है। एक बार यहाँ फील करिए, एक बार यहाँ फील करिए, एक बार यहाँ फील करिए, एक बार यहाँ फील करिए। इससे आपको कोई भी गांठ है आपको पता चल जाएगी। ब्रेस्ट में एक बड़ी दिक्कत यह है कि उसमें लूज फैट टिश्यू बहुत ज़्यादा होता है, छोटी गांठें अंदर ही बढ़ती रहती है, पता ही नहीं चलती और जब तक पता चलती है तो वो खतरनाक रूप ले लेते हैं।
ओके।
अब आपने सेल्फ एग्जामिनेशन ऑफ ब्रेस्ट किया तो कोई छोटी गांठ है, सिस्ट है, जो आपको पता चलेगी, वो पता चलेगी तो आप अपने डॉक्टर को कंसल्ट करेंगे। आप जितनी जल्दी डॉक्टर को कंसल्ट करेंगे, सर्जन को कंसल्ट करेंगे, आप ये मान के चलिए हम लोग हंड्रेड परसेंट इस आपकी समस्या को ख़त्म कर सकते हैं।
जी बिल्कुल।
ये राइट और लेफ्ट दोनों ब्रेस्ट में करना चाहिए।
जी। तो दर्शकों, जैसे कि डॉक्टर ने बताया हम किस प्रकार से सावधानी बरत सकते हैं और किस अ, कैसे जान सकते हैं कि हमें ब्रेस्ट कैंसर की परेशानी हो सकती है और अगर जब हमें ये पता चले हम किस तरह के टेस्ट करवा सकते हैं और इसके ट्रीटमेंट क्या-क्या होते हैं। हमारे कार्यक्रम में बस इतना ही फिलहाल। मैं जाने से पहले डॉक्टर से पूछना चाहूँगी, हमारे दर्शकों को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
दर्शकों को मैं एक ज़रूर ये मैसेज देना चाहूँगा, देखिए आपका जो भी आपका शरीर है वो भगवान ने बनाया।
जी बिल्कुल।
आप किसी अंग को ये मत सोचिए कि ये अंग खराब है, इसको कैसे संकोच करें। संकोच कोई नहीं होता, कोई अंग खराब नहीं होता। मुख भोजन लेता है और मलद्वार उस भोजन को निकालता है, हर अंग अपना काम कर रहा है।
जी।
इसी तरीके से ब्रेस्ट का अपना काम है, काम करना चाहिए। आपको कभी ब्रेस्ट पेन है या आपको कोई ऐसी दिक्कत है या कोई उसमें निपल डिस्चार्ज है या कोई आपको पस आ रहा है, हमेशा सर्जन से कंसल्ट करना चाहिए।
जी बिल्कुल।
नानी, चाची, काकी, दादी की सलाह ना माने, सर्जन से जाके मिल लें।
हम्म।
Number two, self examination of breast, आप इसकी आदत डालिए और आपको अगर आदत आ गई तो इस तरीके से इस मैसेज को स्प्रेड करिए। नंबर थ्री, अपनी डाइट को थोड़ा सा हमेशा ध्यान रखिए, लो फैट डाइट मतलब चिकनाई, घी, तेल, मक्खन का थोड़ा इस्तेमाल करिए और चाय और कॉफ़ी का इस्तेमाल करिए। ये दो तीन चीज़ें मैं आपको ज़रूर कहना चाहूँगा, ये करिए।
जी।
हम आप लोग को एश्योर करते हैं, हम आपको सौ परसेंट सौ परसेंट हम आपको जी देंगे और ब्रेस्ट की तकलीफ़ों से आपको आज़ाद दिला देंगे।
जी। तो जाने से पहले मैं डॉक्टर का शुक्रिया करना चाहूँगी। डॉक्टर आपका बहुत शुक्रिया जो आपने हमारे दर्शकों को तमाम जानकारियाँ दी।
Thank you.
तो दर्शकों, जैसे कि डॉक्टर ने आपको जो जो बातें बताई आप उस पर विशेष ध्यान दें। हमारे कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। हम फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।